नमस्कार दोस्तों, हकिन क्रेस of Tech की प्रोग्रामिंग अप टोचेश में मैं जी किष्णा चोहान आपका स्वावत करता हूँ तो आज इस टॉपिक पर हम बात करने वाले हैं वो टॉपिक है कि किस तरह से हम years को convert कर सकते हैं टोटल नमबर ओफ डेज या टोटल नमबर ओफ मन्स में तो चलिए शुरू करते हैं इसके लिए आपको पता होना चीए structure of C programming अगर आपको यह नहीं पता है तो आप हमारी previous videos भी देख सकते हैं इस topic के regarding और इसके साथ साथ आपको पता होना चीए data type और उसका format specifier और आप formula किस तरह से apply करेंगे इस particular program के लिए यानि कि आप किस तरह के से एक formula बनाएंगे अपने program के लिए कि आपको आपका desired output मिल सके तो चलिए शुरू करते हैं सुप्रेंट समकोई अगर program बनाना है तो इस program को बनाने के लिए सबसे पहले प्री प्रोसेसर डारेक्टिव से एड करूंगा मैं यहाँ पर header file से एड करूंगा hash include htdio.sh और hash include conure.sh उसके बाद मैं यहाँ पर main function एड करूंगा अपने years को एंटर कर दीजए और उसके बाद एक formula यहाँ पर apply करूंगा यह formula apply करूंगा उसकी बात कर लेते हैं कि एक साल में हमारे 12 महीने और एक साल में 365 देना होता है तो formula हमारा normally बनेगा कि अगर अपने को एक year में पता करना है कितने month हैं तो जो भी हमारे year का input होगा, उस input में हम multiply करेंगे 12 की तो हमारे को पता चल जाएगा जो भी given number of years हैं उसमें और हमको यह भी पता है कि भी एक साल में होता है 365 दिन तो given number of years में अगर हम multiply करना है 365 की 365 की 365 की तो हमको पता चल जाएगा कि भी पर्टिकुलर इतने सालों में कितने दिन होंगे तो बिल्कुल सिंपल सा हमने यहां पर फंडा अपलाई किया m equal to y into 12 यानि कि month equal to year into 12 इससे अपने को पता चल जाएगा भी मैने कितने हैं और इसी तरीके से हमने किया है days equal to y into 365 यानि कि अपने को पता चल जाएगा हम लोगों को यहां पर पता चल जाएगा कि एक year में या फिर given number of years में कितने देन होता है so friends output display कराने के लिए हम यहां पर print कर देंगे कि जो भी हमारा output है कि given numbers of years में कितने months हैं और कितने days हैं उनका representation किस तरह से हमने आपर किया है months in percentile d years are percentile d and days are percentile d और reflect करा दें years को month को और days को किस तरह से कि month in given number of years are particular days and days are these तो इसको प्रोग्राम को compile और run करके देख लेते हैं कि हमारा output क्या आता है तो सबसे पहले मैं compile करूँगा और compile करने पर देखिए कोई गलती नहीं है इसको मैं प्रोग्राम को जल्दी से run करूँगा ठीक है मैं यहाँ पर input देता हूँ 9 years और enterprise करता हूँ तो आ जाता है months in 9 years are 108 यानि कि 9 साल में 108 महीने होते हैं प्रोग्रेम था प्रोग्राम काफी आसान है तो फ्रेंट्स हमें देखा कि किस तरह से हमने data type और format specifier का यूज किया और एक formula अपलाई किया जिसके तुरू हमारा output आया ठीक है और अगर आपको हमारे यह वीडियो पसंद आया तो प्लीज इस वीडियो को like कीजिए आप अपने friends के साथ इस वीडियो को share भी कर सकते हैं और अगर आपने अभी तक भी यह चैनल सब्सक्राइब नह झाल